हलो फ्रेंट्स जैसा कि आप लोग को पता है कि भारत के पूरुसों ने अनेक प्रकार की उपलब्धियां प्राप्त किये हैं और ये उपलब्धियां उस समय खास हो जाती है जब वे इन उपलब्धियों को प्राप्त करने वाले प्रथम बैखती होते हैं Friends, आज के class में हम लोग इन ही पूरुसों के बारे में जानकारियां प्राप्त करेंगे. मैं प्रदीप स्वागत करता हूँ आप सभी का online class पर. Friends, आज का हमारा topic है भारत में प्रतम पूरुस. First in India, male. और ये इसका part 1 है. सारे सवालों के लिए आपको 5 सेकेंड का टाइम दिया जाएगा. अगर आपको इसका answer पता हो तो please comment box में आप comment भी कर सकते हैं. अगर आप चैनल में नए आए हो तो please हमारे चैनल को subscribe करें और notification bell को दबा के all को select कर दे ताकि आने वाले सारे class के वीडियो का notification आपको मिलता रहे. अगर आज का class पसंद आए तो please like करें और अपने friends के साथ share जरूर करें. तो चलिए सुरू करते हैं आज का class. आज का पहला सवाल है भारत का प्रतम गवर्नर जनरल कोन था? आंसर है लॉर्ड केनिंग भारत का अंतिम गवर्नर जनरल एवं प्रथम वायसराई लॉर्ड केनिंग था अगला सवाल है भारत का अंतिम वायसराई कौन था आंसर है लॉर्ड माउंट बेटन भारत का अंतिम वायसराई लॉर्ड माउंट बेटन था अगला सवाल है स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था आंसर है लॉर्ड माउंट बेटन स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंट बेटन था अगला सवाल है स्वतंत्र भारत का प्रथम तथा अंतिम भारतिय गवर्नर जनरल कौन था अंसर है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी स्वतंत्र भारत का प्रत्थम तथा अंतिम भारती गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी था अगला सवाल है भारत का प्रत्थम राष्टपती कौन थे? आंसर है डॉक्टर राजेंद्र परशाद भारत का प्रथम राष्टपती डॉक्टर राजेंद्र परशाद थे अगला सवाल है भारत का प्रथम मुस्लिम राष्टपती कौन थे आंसर है डॉक्टर जाकिर हुसेन भारत का प्रथम मुस्लिम राष्टपती डॉक्टर जाकिर हुसेन थे अगला सवाल है भारत का प्रथम उप्राष्टपती कौन थे आंसर है डॉक्टर सरुपल्ली राधा कृष्णन भारत का प्रथम उप्राष्टपती सरुपल्ली राधा कृष्णन थे अगला सवाल है भारत का प्रथम प्रधान मंत्री कौन थे अगला सवाल है भारत का प्रथम उप्रधान मंत्री कौन थे आंसर है सर्दार वल्लब भाई पतेल भारत का प्रथम उप्रधान मंत्री सर्दार वल्लब भाई पतेल थे अगला सवाल है भारत का प्रथम ग्रिह मंत्री कौन थे आंसर है सरदार वल्लब भाई पटेल भारत का प्रथम ग्रीह मंत्री सरदार वल्लब भाई पटेल थे अगला सवाल है भारत का प्रथम सिक्छा मंत्री कौन थे आंसर है अबुल कलाम आजाद भारत के प्रथम सिक्छा मंत्री अबुल कलाम आजाद थे अगला सवाल है भारत के केंद्रिय मंत्री मंदल से इस्तिफा देने वाले प्रथम मंत्री कौन थे आंसर है स्यामा प्रसाद मुखरजी भारत के केंद्रिय मंत्री मंडल से इस्थिफा देने वाले प्रथम मंत्री स्यामा प्रशाद मुखरजी थे अगला सवाल है भारत के प्रथम चीफ ओफ एर स्टाफ कौन थे? आंसर है एर मार्शल सर थोमस एम हर्स्ट भारत के प्रथम चीफ ओफ एर स्टाफ एर मार्शल सर थोमस एम हर्स्ट थे अगला सवाल है भारत के प्रथम वायुसेना अध्यक्ष कौन थे? आंसर है एर मार्शल स मुखरजी भारत के प्रथम वायुसेना अध्यक्ष एर मार्शल स मुखरजी थे? अगला सवाल है भारत के प्रथम नौसेना अध्यक्ष कौन थे? आंसर है वाइस एड्मिरल आर्डी कटारी भारत के प्रथम नौसेना अध्यक्ष वाइस एड्मिरल आर्डी कटारी थे? अगला सवाल है भारत के प्रत्थम चीफ ओफ आर्मी स्टाफ कौन थे? आंसर है जनरल एम राजेंदर सिंग भारत के प्रत्थम चीफ ओफ आर्मी स्टाफ जनरल एम राजेंदर सिंग थे अगला सवाल है स्वतंत्र भारत का प्रत्थम कमांडर इनचीफ कौन थे? आंसर है जनरल करियप्पा स्वतंत्र भारत का प्रत्थम कमांडर इनचीफ जनरल करियप्पा थे अगला सवाल है भारत के प्रत्थम फिल्ड मार्सल कौन थे? आंसर है जनरल मानिक सौव भारत के प्रथम फिल्ड मार्सल जनरल मानिक सौव थे अगला सवाल है भारतिय लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन थे आंसर है गनेश वासुदेव मावलांकर भारतिय लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष गनेश वासुदेव मावलांकर थे अगला सवाल है भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे अंसर है सुकुमार सेन भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे अगला सवाल है भारत के प्रथम मुख्य नयाईधिस कौन थे अंसर है हिरालाल जे कानिया भारत के प्रथम मुख्य नयाईधिस हिरालाल जे कानिया थे अगला सवाल है स्वतंत्र भारत में जनमे भारत के प्रथम मुख्य नयाईधिस कौन थे अंसर है न्याई मुर्ति सरोस होमी का पाडिया स्वतंत्र भारत में जनमे भारत के प्रत्थम मुख न्याईधिस न्याई मुर्ति सरोस होमी का पाडिया थे अगला सवाल है अंतरराष्टिय न्याले में प्रत्थम भारतिय न्याईधिस कौन थे आंसर है डॉक्टर नागेंदर सिंग अंतर राष्टिय नयाले में प्रथम भारतिय नियाइधिस डॉक्टर नागेंदर सिंग थे अगला सवाल है भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे आंसर है ब्योमेश चंद्र बनर जी भारती राष्टिय कॉंग्रेस के प्रत्थम अध्यक्ष ब्योमेश चंद्र बनर जी थे अगला सवाल है भारती राष्टिय कॉंग्रेस के प्रत्थम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे अंसर है बद्रूदिन तैयब भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस के प्रत्थम मुस्लिम अध्यक्ष बद्रूदिन तैयब थे आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं जल्द ही मिलेंगे इसके सेकेंड पार्ट के साथ इसी तरह के सावालों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और वीडियो को पुरा देखने के लिए आपका धन्यवाद